सद्गुरू, मैंने मिस्टिक म्यूजिंग्स किताब में पढ़ा है कि ध्यान लिंग प्राण प्रतिष्ठा के समय आपने ताली बजाई और लिंग में एक दरार हो गई थी. क्या आप उसके महत्व को समझा सकते हैं? क्या ये ध्वनी की वजह से था या फिर कुछ और? आप चाते हैं मैं अभी बजाओं? तो ये ध्वनी की वजह से नहीं था. पंडिज जिस ध्वनी की शक्ती की बात कर रहे थे, उसे आदोनिक विज्ञान में हम अनुनाद के रूप में समझाने की कोशिश करते हैं. अगर शूती परफेक्ट हो दो तारों में, तो वो स्वाभाविक रूप से तूट जाएंगे. जो पंडिज जी कह रहे थे, पुल का तूटना, हर स्कूली किताब में एक आदर सुदाहरण है, कि दो सैनिक चल रहे हैं, और वो पुल जो कई टन वजन ले सकता है, वो ढह जाता है. बस इसलिए क्योंकि दो आदमी एक ताल में चल रहे हैं. ये इसका एक आदर सुदाहरण है. तो बस ध्वनी से ही किसी भी चीज में दरार आ सकती है. बस इतना करने से भी. अगर दो लोग बस इतना करें, और अगर ये बिल्कुल सही मेल है, तो ये बिल्डिंग गिरा सकता है. तो हम संस्थानों में पर्फेक्ट संगीतकार पैदा नहीं करते. वो बिल्डिंग गिरा देंगे. क्योंकि पूरी तरह से ताल में होना, एक ऐसी उर्जा का निर्मान करता है, जहाँ एक और एक, अब दो नहीं, बलकि एक और एक लाखों बन जाता है. शास्त्री संगीत में जब दो लोग गाते हैं, जुगलबंदी कभी भी एक साथ गाने के बारे में नहीं होता. वो हमेशा इस तरह सेट करते हैं, क्योंकि जिन संगीतकारों ने ये संगीत रचा, उन्हें पता है, कि अगर दो संगीतकारों का बिलकुल परफेक्ट मेल हो जाए, तो वो भौतिक धाचे को नुकसान पहुँचा सकते हैं, लोगों को मुक्ती मिल सकती है, उनका शरीर नश्ठ हो सकता है, ये संभव है. आप स्रिष्टी में ये जो पूरी प्रक्रिया देख रहे हैं, वो अनिर्मित से निर्मित की ओर है, अप्रकट से प्रकट होने की ओर, पर एक दूसरी प्रक्रिया भी हो रही है, आज वैज्ञानिकों ने पाया है कि पूरी की पूरी आकाश गंगा, खुद में ही ढह जाए एक ब्लैक होल बन जाएगी, ये शून्यता है, और शून्यता को ब्रहमांड की सबसे शक्तिशाली जगय के रूप में पहचाना गया है, आज वो उसे डार्क एनरजी का नाम दे रहे हैं या जो भी, तो असल में ध्वनी एक खास तरह की ये स्रिष्टी की और पहला कदम है शून्यता से, लेकिन योग उन्हें मिलाने के बारे में हैं, जो स्रिष्टी है और जो शून्यता है, योग शब्द का मतलब है मिलन, उन्हें मिलना जो स्रिष्टी है और स्रिष्टी मतलब एक सीमित रूप, चाहे वो ग्रै हो या फिर सौर मंडल या फिर आकाश गंगा, पर फिर भी ये एक सीमित रूप है. हमारी समझ में ये विशाल हो सकता है. हम सोच सकते हैं कि ब्रह्मान्ड असीमित है. ये हमारी समझ है. एक चीटी सोच सकती है कि आप असीमित है. आकार की हमारी समझ, हमारे खुद के आकार की वज़े से, उस आधार से हम किसी चीज़ को बड़ा या छोटा देखते हैं. असल में, कोई भी रूप एक सीमित जगा है. तो योग मतलब मिलाना, जो सीमित है उसे असीमित से मिलाना. तो जिसका आकार है, उसे निराकार बनाना. लेकिन साथ ही, हम अपने आकार को नहीं खोना चाते हैं. बलकि हम सीमित को असीमित से मिलाना चाते हैं. योग मतलब एक दूसरा शब्द है, योग, यानि जोड़ना. तो हम सीमित को असीमित से जोड़ना या मिलाना चाते हैं. हम उन्हें इस तरह मिलाना चाहते हैं कि हमें दोनों का अनुभव हो इसलिए हम आपको शामभवी सिखा रहे हैं यानि कि ये एक मिलाप की तरह है जान स्रिजन और शून्य आपके भीतर एकी समय पर घटित हो रहे हैं स्रिष्टी की प्रक्रिया अप्रकट से प्रकट की ओर बढ़ना है लेकिन एक दूसरा आयाम जो और भी ज्यादा महतवपूर्ण है वो है प्रकट से अप्रकट की ओर जाना तो ये एक एसी संस्कृती है जिसने उस प्रक्रिया के महतव को पहचाना और उसे अस्तित्व की सबसे महतुपून प्रक्रिया के रूप में समझा इसलिए तो हम संगहारक को महादेव कहते हैं संगहारक मतलब वो प्रकट को अप्रकट की ओर ले जा रहे हैं इसलिए उन्हें सबसे उपर रखा गया है क्योंकि यहां हमने इस प्रक्रिया को सबसे महतुपून समझा है अप्रकट को प्रकट करना एक सीमित प्रक्रिया है लेकिन प्रकट को अप्रकट करना एक असीमित प्रक्रिया है तो यही वज़ा है कि शेव संहारक होने के बाद भी महादेव कहलाते हैं तो लिंग में दरार ध्वनी की वज़े से नहीं हुई थी मुझे नहीं पता कि आवाज थी भी या नहीं कुछ आवाज रही होगी पर ये उससे नहीं है ये एक अलग प्रक्रिया है क्योंकि अगर कोई उर्जा एक उंचे स्तर पर होती है तो ध्वनी पैदा होती है क्या आपने देखा है हवाई जहाल जब लड़ाकू विमान निकलते हैं और वो ध्वनी की सीमा को पार कर जाते हैं बूम एक बम की तरह जाता है बस इतना हुआ कि एक चीज इतनी तेजी से गई की स्पीड की एक सीमा को जब ये पार कर गई तो अचानक एक धमाकेदार आवा कोई विस्फोट नहीं हुआ देखे कोई विस्फोट नहीं हुआ कोई आग नहीं लगी लेकिन आवाज हुई जब विमान ध्वनी की सीमा को पार कर गया तो कोई आग नहीं लगी कोई धमाका नहीं हुआ इसके इंजन में कुछ अलग नहीं हो रा लेकिन फिर भी आप एक पूम सुनते हैं, क्योंकि एक उर्जा पैदा हुई है, तो उर्जा ध्वनी का आधार है, ध्वनी उर्जा का आधार नहीं है, ये उर्जा है जो ध्वनी का आधार है, क्योंकि ये शरीर में उर्जा है, इसलिए मैं आवाज निकाल पा रहा हूँ, है ना, लेकिन साथ ही, एक दूसरे स्तर पर ध्वनी भी उर्जा का आधार है, ध्वनी की वज़े से ही उर्जा आई है, जब कोई ध्वनी नहीं होती, तो उर्जा होती लेकिन प्रकट नहीं होती, बस वहां होती है, तो आज आधोनिक न्यूकलियर विज्ञान इसे एक खास तरीके से समझा रहा है, कि आप वर्चुल प्रोटॉन और वर्चुल न्यूट्रॉन बनते देख सकते हैं। अगर बस बाहर भी आप उर्जा दे दें, इस चेंबर से जुड़ा हुआ नहीं। अगर आप चारों और भी थोड़ी उर्जा गुमा दें, तो आप देखेंगे वर्चुल प्रोटॉन बनने शुरू हो गए। यानि कि स्रिष्टी पूर्ण शूनिता में घटित हो रही है। तो उस शूनिता में, जिसे हम शिव कहते हैं, स्रिष्टी का निर्मान शुरू हुआ, उर्जा का पहला खेल। तो हम इसे शक्ती कहते हैं, उर्जा शक्ती है, जैसे ही शक्ती आती है, तो स्रिष्टी का बनना शुरू होता है, स्रिष्टी का पहला रूप हमेशा ध्वनी होता है, सबसे पहले एक शब्द था, और ये दोनों तरह से, देखिए हम हर चीज़ को तरक से समझने की कोशिश करते हैं, तरक हमेशा एक-एक कदम करके आगे बढ़ता है, स्रिष्टी एक-एक कदम नहीं बढ़ती, इसे तरक से लिखने की कोशिश का कोई मतलब नहीं है, कि ये, ये, ये ऐसे स्रिष्टी बनती है, ये एक बेवकूफी भरा तरीका होगा, किवल एक ही तरीका है, अगर आप अंदर डुपकी मार लें, जिसका भी इस्तिमाल करके, चाहे संगीत का करें, ध्वनी का, हथोड़े का, जो आप चाहें इस्तिमाल कीजे, बस अंदर कूच जाएं, तो आप जान लेंगे.